नमस्कार आज का हमारा टोपिक है प्रेरण द्वारा आवेशन चार्जिंग बाई इंडेक्शन तो हम आवेशन की जो तीन वीदिया है उन में से दो वीदियों को पड़ चुके हैं गर्शन द्वारा आवेशन चालन द्वारा आवेशन और आज का हमारा टोपिक है प्रेरण द्वारा आवेशन प्रेरण द्वारा आवेशन ये जो टोपिक है वो RBSC और NCRT दोनों में है और NCRT में एक्जामपल के रूप में है कि आप किसी दातों के गोले को इसपर्स किये बिना कैसे दनावेशित कर सकते हैं तो हम इसको बिना इसपर्स किये ही हम उसको क्या करेंग दनावेशित करेंगे गर्षन द्वारा आवेशन में हम क्या कर रहे थे दो वस्तू को आपस में रब्ड कर रहे थे चालन द्वारा चालन में क्या था कि दोनों वस्तू को इसपर्स करवा रहे थे और प्रेरण में हम क्या करेंगे वस्तू को इसपर्स नहीं करवाएंगे एक दूसरा डिफरेंस यह है कि चालन द्वारा हम जो वस्तू को आवेशित कर रहे थे तो हम अनावेशित वस्तू के पास में जो वस्तू ला रहे थे उसी परकार का उसमें चार्ज आ रहा था जैसे हम दनावेशित छड़ ला रहे थे तो अनावेशित वस्तू भी क्या हो र दिनांवेशित हो रहे थी इस वीडियों में क्या होगा कि हम एक आविसीत वस्तु को अनावेशित वस्तु के पास में लाएंगे इस पर्स नहीं करवाएंगे और उसमें तो चार्ज उत्पन होगा हम जैसी वस्तु लाएंगे उसकी विप्रीद प्रकृतिक हो यह दिया हम हम पोजिटिव चार्ज लाएंगे तो उसमें अनावेशित वस्तु में नेगेटिव चार्ज आएगा और अगर हम नेगेटिव चार्ज लाएंगे तो अनावेशित वस्तु में पोजिटिव चार्ज आएगा तो इसको स्टार्ट करते हैं तो हम क्या करेंगे सबसे पहले एक दातु का गोला लेते हैं और ये दातु का गोला अनावेशित है अनावेशित होने का मतलब ये नहीं कि इसमें चार्ज नहीं इसमें चार्ज है लेकिन इसमें पोजिटिव और नेगिटिव जो चार्ज है उनकी संक्या क्या है समान इट मिन्स इसमें जो नेट सार्ज है उसका मान जीरो है ठीक है इस दातु के गोले को हम कुचालक स्टेंड पर रख देते हैं ये क्या है कुचालक स्टेंड है अब हम इस दातु के गोले के पास में एक नेगेटिव रोड लाते हैं अब नेगेटिव रोड कैसे लेंगे कि एबोनाइट की छड़ को जब हम बिली की खाल से रगड़ते हैं तो एबोनाइट की छड़ क्या हो जाती है रिनावेशी तो हो जाती है के Л requests यहां पर लिए है कि चार प्रोटों है और क्या एंडिलेक्ट्रान है तो जो इलेक्ट्रॉन है वो इस नेगटिव हाँ नेगटिव चार्ज होने के कारण उससे क्या होगा प्रतिक्र्शर्ण होगा क्योंकि क्या है समान आवेस क्या होंगे एक दूसरे से क्या होंगे प्रतिकर्शित होंगे तो यह माइनस आवेस है वो इस गोले के दूसरी तरब चला जाएगा और यहाँ पर क्या बच जाएगा पोजिटिव चार्ज बच जाएगा अब अगर हम इस रोड को अठा लेंगे तो क्या यह चार्ज जैसे हम रोड को अठाएंगे तो भी इसमें जो चार्ज है वो क्या है वापस से पुनर वित्रन होगा और इसका नेट चार्ज कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा तो हम क्या करते हैं इसको इस नेगेटिव रोड़ को इस पर से को करवाना नहीं इसके पास मिलेंगे तो पो उर्थिंग करेंगे तो यह जो यह पर पोजीटिव चार्ज है यह तो आपको पता ही होगा कि यह जो पूजीटिव चार्ज होता है वो नाब बीक मैं बहुत ही प्रभल बल नुकलियर फोर्स के द्वारे क्या होता है और दूसरी बात ये नेगेटिव चार्ज के साथ भी भी क्या है बाउंड है इसलिए ये तो जाएगा नहीं जाएगा कौन लेक्ट्रों जाएगा तो लेक्ट्रों जैसे इसको अर्थिंग करेंगे तो करने में हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले तो वह काम कि इसको दातु के गोले को इसमें क्या रहेगे है अनाविसी जुको गॉला है को कुछालक इस्तैंड पर रख देंगे इस बार इसके पास में नेगिटीव रोड की बजाए में पोजिटी आटेंगे अब पोजिटी रोड कैसे लेंगे कि रिज़ आउब इसे क्या करेंगे रब्ड करेंगे तो वो क्या हो जाएगा पोजिटिव तो पोजिटिव रोड इसके पास में लएंगे तो इस गोले के इस साइड में तो क्या रह जाएगा नेगेटिव चार्ज तो इधर क्या बजाएगा पोजिटिव इस बार यह बजाएगा अब हम क्या करेंगे इस गोले को बूसमपरकित करेंगे इसको अर्थिंग करेंगे अर्थिंग करेंगे तो यहां पर तो है नेगेटिव चार्ज और यहाँ पर है पोजिटिव चार्ज यहाँ पर जब हम इसके पास में लाए पोजिटिव रोड तो यहाँ पर तो आ गया नेगेटिव और यहाँ पर क्या आ गया पोजिटिव अब यहाँ पर जो नेगेटिव चार्ज है वो तो इस चड़ के साथ में bound है, यह मुक्त तो है, यहां पर यह free है, यहां से आने जाने के लिए, लेकिन, यह इस positive charge के साथ में क्या है? bound है. और दूसरी बात, इधर जो positive charge है, वो क्या है? वो तो ऐसे ही bound होता है. क्योंकि, बहुत ही strong force के द्वारा क्या होता है? bound होता है. तो इस बार क्या होगा? करेंगे इस अर्थिंग उठा लेंगे तो इसमें क्योंन क्यों पर जाएगा नेगिटिव चार्ज एक इस साइड में लेकिन जब इसको यहां से इस रोड